सो ये गाइज स्वागत्य बढ़ फिर से एक नई वीडियो में सो गाईज आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आपने view के इस mobile को अपडेड कर सकते हो यहनकably system update कैसे कर सकते हो जाथ दोस्तु अगर आपके पास वीऑ का कोई भी mobile है setting को open करने के बाद guys आपको update चेक करने के लिए सबसे पहले क्या करना है आपर जो search bar दिया गया है इस पर click करना है search bar में click करने के बाद आपको यहाँ पर लिख दिना है update जैसे आप यहाँ पर update लिखोगे तो आपके पास एक option मिल जाएगा system update देख पार है आपर system update लिखा हुआ है इस पर click करना है इस पर click करने के बाद guys आपके सामने जो भी update आया होगा आपके phone में जो भी update होगा वो यहाँ पर आ जाएगा और यहाँ पर एक option मिल जाएगा download and install देखे अब यहाँ पर 280MB का update आ चुका है तो आपके mobile पर इस फो हो जाएगा उसके बाद यहाँ पर download and install पर click करना है अगर दोस्तों आपका mobile पहले से update होगा तो यहाँ पर आपके में लिखके आयागा कि your system is up to date यानि कि your system पहले से यह update है यह लिखके आएगा तो यहाँ पर अगर नहीं update होगा तो यह download होना चालू हो जाएगा और जैसे यह 100% download हो जाएगा उसके बाद install करने का option आएगा वो मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों यहाँ पर देख पार होगा कि यह लोगबक download हो चुका है 96% download हो चुका है तो अभी यह option आजाएगा यहाँ पर install करने का तो यह 98% हो गया आपको भी इसी तरीके से download कर लेना है जैसा आपका net speed होगा उसी तरीके से जल्दी यह download हो जाएगा उसके बाद दोस्तों देख पार हो यहाँ पर एक आप से मिल चुका verify upgrade package तो यह देखें यहाँ पर ok करना हुआ जिर्फ कुछ भी नहीं करना है आपका system जो आटोमेटिक अपडेट होने लग जाएगा अब यह दोबारा से process करेगा और अभी यह आपका switch off होकर के फिर से on हो जाएगा तो इस तरीके से दोस्तों आपका यह system है यह update हो जाएगा पूरी तरी से आपका जो software है वो update हो जाएगा तो इस तरीके से आपके किसी भी mobile को update कर सकते हैं अब देखें यहाँ पर यह on हो जाएगा